Hello friends, good morning to all of you. आज है 28 मार्च और टॉप CURRENT AFFAIRS सारे हम लोग देखते हैं, आपको पता ही है। और उस टॉप CURRENT AFFAIRS के साथ हम लोग map की भी रिवीजन करते हैं, जो इम्पोर्टेंट मैप्स होते हैं जिससे आजकल के एग्जाम्स में क्वेश्चन आने लगे हैं। और साथ ही साथ 100 से 150 अलग से जीएस के फैक्ट्स रिवीजन करेंगे। और आज जो हमने CURRENT AFFAIRS रखे हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और सारी PDF जो है आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का है, उसे देखने से पहले आपको एक चीज़ मैं बता दूं, प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उस पर सारे PDF आपको एक साथ मिल जाएंगे। और मंथली CURRENT AFFAIRS भी जो है मंथली प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप जाके वहां से देख सकते हैं। किस देश ने सैन्य संचार के लिए हाई फ्रीक्वेंसी सैटेलाइट लॉन्च किया है? High frequency satellite launch for defence purpose in which country? US, रूस, जापान और चीन। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन होगा? इसका राइट आंसर होगा यूएस। तो आपको पता ही है यूनाइटेड स्टेट, इसके जो है फोर्टी फिफ्थ प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप। और यहाँ भी अभी हाल ही में बहुत ज़्यादा कोरोना का प्रकोप है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि यूएस की राजधानी जो है वाशिंगटन डीसी, ये वहाँ के फर्स्ट प्रेसिडेंट जॉर्ज वाशिंगटन के नाम पे रखा गया है। और वहाँ पे दो इम्पॉर्टेंट बैंक के मुख्यालय हैं, एक तो वर्ल्ड बैंक, ठीक है, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है, और दूसरा आईएमएफ का। तो आईएमएफ की जो चीफ इकोनॉमिस्ट है वो है इंडियन है, ठीक है। आईएमएफ की चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है? वो है अंशुला कांत। और आईएमएफ की जो हेड है उनका नाम है क्रिस्टीना जॉर्जिवा। वर्ल्ड बैंक के जो तेरहवें प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम क्या है? उनका नाम है डेविड मलपास, ठीक है। अब बात करते हैं रूस की। आपको पता है रूस के प्राइम मिनिस्टर अभी हाल में चेंज हुए हैं, ठीक है। तो आपको ये याद होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में यही पूछा जाएगा। रूस से भारत के रिलेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहे हैं। तो रूस के जो नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं उनका नाम क्या है? मिखाइल मिशुस्तीन, ठीक है। चीन और जापान, जापान के आपको पता है शिंजो आबे वहाँ के प्रेसिडेंट, अ, प्राइम मिनिस्टर हैं और इसकी राजधानी है टोक्यो, येन वहाँ की करेंसी है। रूस की मा-, अ, मास्को राजधानी और रूबल वहाँ की करेंसी। चीन की बीजिंग और युआन वहाँ की करेंसी, ठीक है, युआन या रेमनेबी, रेमनेबी भी उस करेंसी को कहते हैं, रेमनेबी। अब मैं एक चीज़ और बता दूं, चीन की राजधानी बीजिंग में दो मुख्य बैंकों का हेडक्वार्टर है, A I I B Asia infrastructure investment bank और new development bank. New development bank Bharat के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि इसको ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं। इसकी स्थापना 2014 में हुई थी और इसके जो पहले प्रेसिडेंट थे वो के वी कामत, ये भारत की ओर से थे, इसलिए ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। अब इसके अलावा एक और बैंक बचता है एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसकी स्थापना हुई थी 1967 में और इसका हेडक्वार्टर है फिलीपींस की राजधानी मनीला में। तो ये सारी चीज़ आपको अगर याद है तो आप हर तरीके से मजबूत हो। फिर हम लोग map देखने वाले हैं। map के बारे में आपको पता ही है, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उसको मैं बता दूंगा।
ठीक है, आप देख लो यहाँ नॉर्थ अमेरिका का सबसे ऊंचा जो माउंटेन है वो कौन सा है, तो वो है रॉकी माउंटेन। एक सवाल पूछा जाता है कि मिसिसिपी नदी कहाँ बहती है, कौन से देश में, तो ये जो है नॉर्थ अमेरिका में है। ग्रेट लेक्स, ग्रेट लेक्स कौन कौन से हैं, Superior, Michigan, Erie, Ontario, Huron. ठीक है, तो यहाँ मैंने आपको नोट भी करा देता हूँ, सुपीरियर, ह्यूरॉन, ये जो है ग्रेट लेक्स का इलाका है। और एक और सवाल आया हुआ है, अपलेशियन माउंटेन कहाँ है, तो आपको दो रेड दिख रहा होगा, एक जो है ये रॉकी माउंटेन का इलाका है और ये एक अपलेशियन माउंटेन। ठीक है, लॉरेंशियन प्लेचू, ये सब यूएस मतलब नॉर्थ अमेरिका जो कंटिनेंट है उसके इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे सवाल आते हैं। रॉकी माउंटेन या नॉर्थ अमेरिका का सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी जो है वो माउंट मैकिनले है। ठीक, और जो सबसे छोटी जो है वो है डेथ वैली। ठीक है, डेथ वैली जो है सबसे नीचा इलाका है और सबसे उचला इलाका जो है वो है माउंट मैकिनले, अलास्का रेंज में पड़ता है। रॉकी माउंटेन नॉर्थ अमेरिका में पहुंचता है। ये सब जो हो गए यहाँ के नॉर्थ अमेरिका के क्वेश्चन यहाँ से आए हुए हैं। और बाकी आप समझ रहे हो, इसका लोकेशन आपने देखा हुआ है कहाँ है, नॉर्थ अटलांटिक ओशियन इसे कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है क्वेश्चन, कोविड नाइन्टीन इलाज के लिए किस राज्य में दो बड़े हॉस्पिटल स्थापित होंगे, biggest two biggest hospital for COVID nineteen treatment. तो ऑप्शन ए उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तो ये जो है कर्नाटक। इसका राइट आंसर क्या होगा, उड़ीसा होगा। दोस्तों इसका map हम लोग आगे देखने वाले हैं क्योंकि आगे एक और क्वेश्चन है इस तरीके से। आपको पता ही है पहला रिलायंस का जो हॉस्पिटल कोविड नाइन्टीन के लिए खुला था वो मुंबई में खुला है। दूसरी जो बात है कि उत्तराखंड ने चार मेडिकल हॉस्पिटल को सिर्फ इसके लिए डेडिकेट कर दिया है। तो ये दोनों न्यूज़ है। आपको कोविड नाइन्टीन पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कंपाइलेशन मैं बहुत ही शॉर्ट वीडियो बना के दूंगा जिससे आपके रिवीजन बहुत ही तुरंत हो जाएंगे, क्योंकि इससे एक क्वेश्चन तो आएंगे ही, क्योंकि ये पूरे वर्ल्ड में छाया हुआ है, तो आपके हर हर एक आगामी एग्जाम में इससे क्वेश्चन आएगा। ठीक है, world treatment day, oh sorry treatment नहीं, यहाँ पे थिएटर डे होना चाहिए दरअसल। वर्ल्ड थिएटर डे मतलब कि विश्व रंगमंच दिवस। आपको पता है रंगमंच जहाँ स्टेज परफॉर्मेंस होता है वो कब मनाया जाता है, तो 27 मार्च, 24 मार्च, 22 मार्च और 20 मार्च। तो ये जो है 27 मार्च को मनाया जाता है। आइए मार्च महीने के सारे जो डे और उनको हम लोग देख लेते हैं। आपको पता ही है 1 मार्च को मनाया जाता है जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, 3 मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, ठीक है, 4 मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड सेफ्टी डे, ठीक, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, इंटरनेशनल वीमेंस डे, और नेशनल वीमेंस डे 13 फरवरी को। अब बात करते हैं, अब 20 मार्च से शुरू करते हैं। 20 मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड स्पैरो डे और हैप्पीनेस डे, ठीक है। 21 मार्च को मनाया जाता है फॉरेस्ट डे, ठीक है। और 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस। 24 मार्च को मनाया जाता है टीबी दिवस। तो इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दो दोस्तों, लाइक करने में आप लोग कंजूसी नहीं कीजिए। और जो भी आपके स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स हैं प्लीज़ उसमें इसके लिंक को शेयर करो, क्योंकि उससे बहुत अच्छा लगता है। मैं आपसे इसका पैसा नहीं लेता हूँ पढ़ाने का, ठीक है। तो आप ये कर सकते हो, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। और एक एज ए ह्यूमन बीइंग आपका एक नेचर होना चाहिए कि दूसरे को लाइक करें, आप अच्छे इंसान तभी बन सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। बहुत सही। किस बॉलीवुड अभिनेत्री ने फिट इंडिया कार्यक्रम के तहत वेट लॉस कार्यक्रम शुरू किया है? Weight loss programme is launched by which Bollywood Bollywood heroine? तो ये बताइए कौन सी हैं? तो ये हैं प्रियंका चोपड़ा, दीपिका पादुकोण, शिल्पा शेट्टी, हेमा मालिनी। तो बताइए ये कौन है? ये है शिल्पा शेट्टी। और कुछ दिन पहले मैंने CURRENT AFFAIRS में पढ़ाया था, W E F World Economic Forum का पहली बार क्रिस्टल अवार्ड किसी भी बॉलीवुड अभिनेत्री को दिया गया है, तो वो कौन है? वो है दीपिका पादुकोण। और इनको मेंटल हेल्थ पे अवेयरनेस फैलाने के लिए दिया गया था, जैसे डिप्रेशन होता है और भी चीज़ें होते हैं, ये मेंटल हेल्थ पे अवेयरनेस, अवेयरनेस फैलाने के लिए दीपिका पादुकोण को ये अवार्ड मिला है। यूनेस्को का वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड जो है प्रियंका चोपड़ा को दिया गया है, ठीक है, आपको ये पता है। और मथुरा से सांसद है हेमा मालिनी। तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रहनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में आएगा। और 2019 में शिल्पा शेट्टी ऐप को, ठीक है, गूगल प्ले स्टोर ने सर्वश्रेष्ठ ऐप का जो है, मतलब एक तरीके से सर्वश्रेष्ठ ऐप का पुरस्कार दिया था। और शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा को भारत के राष्ट्रपति ने कुछ दिन पहले चेंज मेकर अवार्ड भी दिया है। तो ये दोनों चीज़ें आपके बड़े काम की हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए किस शहर ने पहली बार ड्रोन का इस्तेमाल किया है? First time drone used in which city surveillance for COVID nineteen survey survey. तो ऑप्शन एक जो है इंदौर, भोपाल, अंबिकापुर, झांसी। तो बताइए ये कौन सा शहर है? तो ये है इंदौर शहर। और आपको पता है स्वच्छता सर्वे में लगातार तीन वर्षों से इंदौर टॉप पे है। और दूसरी बात यह है कि इसमें स्वच्छ से स्वच्छ राजधानी जो है भोपाल को मिलता है। और कुछ दिन पहले मैंने बताया था भोपाल जो है गाँवों का सर्वे करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल करने के लिए, मतलब गाँव का सर्वे करना है ड्रोन से, इसमें इसने पहला ऐसा स्टेट है जिसने गाँव का सर्वे ड्रोन से किया है। दुनि-, अ, इंडिया का सबसे पहला जो है कचरा कैफे वो कहाँ खुला है? तो ये खुला है अंबिकापुर में। और कचरा क्लिनिक कहाँ खुला है? तो बताइए कचरा क्लिनिक जहाँ खुला है उसको आपको कमेंट करके बताना है। ऑप्शन इसी चारों में से है, ये भी मैं बता देता हूँ, ठीक है। और झांसी जो है ये किस लिए फेमस है अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट, दोनों एनएच जहाँ करते हैं वो प्लेस है झांसी, मतलब इधर के सारे एनएच और इधर के जो वहाँ कट करते हैं तो ये प्लेस है झांसी। तो ये एक बार पूछा भी गया था आईएएस के एग्जाम में, ठीक है। अगला देखते हैं Mo Jeevan named programme launched by which state. तो ये जो है मो जीवन ऐप, ये आपको मैंने बताया था मो नाम से जो भी योजनाएं हैं वो उड़ीसा सरकार की है और उड़ीसा के जो सीएम है नवीन पटनायक और वहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम है गणेशी लाल, ठीक है। महाराष्ट्र का आपको पता ही है, महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई और महाराष्ट्र के मुंबई में ही रिलायंस ने अपना पहला कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल खोलने का आह्वान किया है। बंगाल में है कौन? ममता बनर्जी, और यहाँ के जो गवर्नर हैं उसका नाम भी आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। नेक्स्ट जो है आप देखते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ें जो map से रिलेटेड एग्जाम में आए हुए हैं, प्लीज़ इसे नोट भी कर सकते हैं आप, वैसे इसकी PDF मैं दे देता हूँ। आगरा फोर्ट कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। अजंता केव्स कहाँ है? महाराष्ट्र में। बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स एट सांची, तो यह है मध्य प्रदेश में, ठीक है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस कहाँ है? तो ये महाराष्ट्र में, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अब देखते हैं कुतुब मीनार आपको पता ही है दिल्ली में है। वैली ऑफ फ्लावर्स कहाँ है? ये उत्तराखंड में। और साइलेंट वैली कहाँ है? तो ये केरल में है। दोनों चीज़ें आपको याद रखना चाहिए। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट जो है दार्जिलिंग का हिमालय जो रेलवे है वो एक तरीके से टॉय ट्रेन वहीं पे बचा हुआ है। चार मीनार कहाँ है? तो हैदराबाद में है। पदत्तकल कहाँ है? तो कर्नाटका में है। और आपको मैं बता दूं सन टेम्पल कहाँ है? तो कोणार्क उड़ीसा में है। सुंदरबन कहाँ है? तो बंगाल में है। और जो है नीलगिरी रेलवे जो है वो है नीलगिरी तमिलनाडु में। अब आते हैं सूर्य टेम्पल तो महाबलीपुरम, विवेकानंद। नेक्स्ट जो है छत्रपति शिवाजी सांची का स्तूप ये है एमपी में। जंतर मंतर जो है दिल्ली में भी है, जयपुर में भी है, बनारस में ही है। तो ये सारे फैक्ट्स आप लोग प्लीज़ याद रखिए और यहाँ लिस्ट भी है, ठीक है, आप लोग यहाँ से भी याद कर सकते हैं। रॉक शेल्टर ऑफ भीमबेटका ये है मध्य प्रदेश में, सन टेम्पल ये सब मैं बता चुका हूँ। हुमायूं टॉम कहाँ है? दिल्ली में है। और आपको बता दूँ काजीरंगा नेशनल पार्क और केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान में है, काजीरंगा असम में है। खजुराहो कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है। महाबोधि टेम्पल कहाँ है? तो गोया गया में है। तो ये सारे चीज़ अगर इतने फैक्ट याद है, देखिए दोस्तों इतना फैक्ट कोई नहीं बताता होगा, तो प्लीज़ जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो दोस्तों, लाइक करने से कुछ जाता नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। वर्चुअल जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन किस देश ने किया? तो ये जो है ऑप्शन एक Saudi Arab, Iraq, Iran, Syria. तो बताइए वर्चुअल जी ट्वेंटी सम्मेलन, इसमें प्रधानमंत्री मोदी ने भी पार्टिसिपेट किया था। तो इसको लॉन्च किया है सऊदी अरब ने। सऊदी अरबिया की राजधानी है रियाद और रियाल यहाँ की करेंसी, ठीक है। इराक बगदाद और दिनार वहाँ की करेंसी, ईरान रियाल यहाँ की करेंसी और ईरान की राजधानी है तेहरान। सीरिया का कहाँ है? दमिश्कस या दमिश्क और सीरिया का दिनार यहाँ की करेंसी।
ठीक है, नेक्स्ट जो है आपको पता ही है, ईरान के कासिम सुलेमानी को यूएस ने ड्रोन हमले से मार दिया था, तो ये भी आप याद रखिएगा। अब्दुल लतीफ़ किस खेल से संबंधित है? दरअसल अब्दुल लतीफ़ का भी देहांत हो गया है, तो Abdul Latif is related with which game? तो क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल। तो ये जो है फुटबॉल से रिलेटेड है और जो भी ऑबिचुअरी होता है, जिनके भी डेथ होते हैं, उनसे सवाल आए हुए हैं, तो प्लीज़ इस बात का ध्यान रखिए और ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है जितने भी लोग मरे हैं। वॉलीबॉल से एक फैक्ट मैं बताता हूँ, इंडिया का पहला तैरता हुआ बास्केटबॉल, इनफैक्ट वर्ल्ड का सबसे पहला तैरता हुआ बास्केटबॉल ये मुंबई में बनाया गया है। और आपको मैं बता दूँ, इंडिया का पहला फिल्म सिटी भी मुंबई में बन रहा है। भारत सरकार ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए कितने करोड़ का राहत पैकेज जारी किया है? तो ये तो आपको पता होगा, बताइए इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा 1.7 लाख करोड़। इससे जो है कोरोना से रिलेटेड सारी चीज़ें को मॉनिटर किया जाएगा, पैसे की कोई कमी नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्लारा नामक बोट की शुरुआत किस कंपनी के साथ मिलकर किया गया? देखिए ये क्लारा नामक जो बोट है, बोट क्या होता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एक मतलब कंप्यूटर ही है आर्टिफिशियल। जैसे कि आप गूगल को कहते हो कि hello Google please help me, तो वो जो बोलती है वो इसलिए बोलती है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एप्लीकेशन है। तो इसी तरीके से ये बोट होता है, रोबोट का एक टाइप होता है बोट, मतलब रोबोट ही होता है। ठीक है, तो ये माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलकर शुरू किया गया है क्लारा नामक बोट। अब यहाँ बात है माइक्रोसॉफ्ट जो है कंपनी, आपको पता ही है कंप्यूटर जायंट कंपनी है, तो ये आपको याद रखना चाहिए। फ्रांस एक ऐसा देश है दुनिया का जिसने गाफा टैक्स लगाया था, तो आपको याद रखना है गाफा मतलब गूगल, अमेजन, ठीक है, फेसबुक और एप्पल। तो गूगल, एप्पल, फेसबुक और अमेजन, ये चारों पे इसने टैक्स लगाया था। इंटरनेट पे पहली बार टैक्स लगाने वाला ये गाफा टैक्स जो है फ्रांस बना था। फ्रांस की राजधानी है पेरिस और आपको पता ही है एफिल टावर कहाँ है, तो फ्रांस में है। नेक्स्ट, कल मैंने एक सवाल पूछा था, अगर कल के सवाल आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाइए CURRENT AFFAIRS में विजिट कीजिए और मैंने उसका जवाब होगा भुवनेश्वर। आज के क्वेश्चन का देखते हैं, क्वेश्चन क्या है, किस देश में हंता वायरस ने एक आदमी की मौत हो गई है? Hanta virus cause death in which country? तो बताइए इसका राइट आंसर। तो मैंने हंता वायरस पे एक डिटेल वीडियो भी बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए। और सारे PDF जो हैं आप मेरे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, तो प्लीज़ विजिट कीजिए टेलीग्राम, टेलीग्राम और व्हाट्सएप, बट व्हाट्सएप फुल हो गया है तो आप टेलीग्राम के लिंक से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.